बनुसरातन धर्म कीजै श्री राम कृष्णा भगवान कीजै श्री शंकर भगवान कीजै श्री रक्ष्मी नारायर भगवान कीजै जग्नमे मैया कीजै सद्गुद तेमु राम महराज कीजै सद्गुद सर्वारन महराज कीजै सद्गुद शंती प्रकाश महराज कीजै सद्गुद हरिरास राम महराज कीजै सर्वसंतन कीजै प्रेम्ब्रकाश मंदर कीजै अम्राफुर दर्वार कीजै राग कोयारी भजन अठ आद जुगां जुग जुग मजहब वारन आद जुगां जुग लान का देवन गार वजायो गलिय गलिय में हरी गुम गायो तैंके बंद करायो जगडो लायो आद जुगां जुग मजहब वारन आद जुगां जुग काशिय माहे का वीर दुलाहो पाखंड तोड़े पंथ चलायो पेर जंजीरे पायो जगडो लायो पेर जंजीरे पायो जगडो लायो आद जुगां जुग मजहब वारन आद जुगां जुग आयनला हक मन सूर अलायो हक हकी की हो को लायो वावा सूरी असीस चड़ायो जगडो लायो सूरी असीस चड़ायो जगडो लायो आद जुगां जुग मजःभ वारण आद जुगां जुग बीन बुलाशा विर्ह वजाई गलव जुझामो छेर छिमकाई तैलाई शोर मचायो जगडो लायो आद जुगाँ जुग मज़ाप वारण आद जुगाँ जुग कैटे उहरी किरपाधारे भगतन जादु खदर दन्वारे नालो अमर बनायो जगडो लायो आद जुगाँ जुग मज़ाप वारण आद जुगाँ जुग राग राग कोयारी भजन अठ आद जुगाँ जुग मज़ाप वारण संतन खेत सतायो भगडो लायो राग कोयारी के इस भजन में आचार्य सद्गुरु स्वामी टेउराम जी महराज प्रभु भक्तों की मैमा का बखान करते हुए फर्मा रहे हैं कि आदी काल से शुरुवात से संत महापुरुष जो सत्य का परचार करते हैं सत्य बात कहते हैं उनसे जगरा और जंजट होताया आद जुगां जुग मजभ वारन संतन खेत सतायो आतताई और द्वेश करने वाले मनुश उनको सताते रहते हैं नानक देव नगारो वजायो गलिय गलिय में हर गुन गायो तैंखे बंद करायो गुर्णानक देवजी ने सत्य का परचार किया गली गली में प्रभू परमात्मा का गुनकान किया उनको भी आतताईयों ने सताया जेल में बंद कर दिया काशिय माह कबीर जुलाहो पाखंड तोड़े पंथ चलायो पेर जंजीरे पायो इसी प्रकार से कभीर साब ने काशी में सत्य का परचार किया पाखंड का खंडन किया तो उनके पाउं में भी जंजीर डाल दी गई अनंद प्रकार से उन्हे सताया गया एैनल हक मन सूर अलायो हक हकी की भोको लायो सूरिय सीश चड़ायो मनसूर ने भी उस सत्य का परचार किया एनल हक का नारा दिया कि मैं ही ब्रम हूँ उसको भी सूली पर चड़ा दिया गया बीन बुलाशा बिरह वजाई गल विच जामो छेर छमकाई तहले शोर मचाई बुलाशा ने सत्य धर्म का प्रचार किया प्रभू परमात्मा को रिजहने के लिए गले में जामा डालके और पाउं में भूंगरू बांद के नाचने का काम किया तो उसके लिए भी आतताईयों ने बहुत उने सताया गुरू माराजी कह रहे हैं कहिए टेउं हर किर्पा धारे भगतन जादुख दर्द निवारे नालो अमर बढ़ाए इसी प्रकार से प्रभू परमात्मा अपनी किर्पा करते हैं उन संत महापुरुशों को जो दुख कष्ट मिलता है उसके पीछे भी इश्वर की कर्पा चिपी हुई है कसोटी पे कसके अपने भगतों को जब वो उतिर्ण हो जाते हैं तो उनके नाम जुगां जुग प्रगट हो जाते हैं सब जगे उनकी नाम यश्कीरती प्रकट हो जाती है तो ये प्रभू परमात्मा परिक्षा लेते हैं और परिक्षा में पास होने पर उन भक्तों के नाम संसार में रोशन हो जाते हैं वचन हंडाये पाय पद पूरण निर्बानी अंग संग थे सानी हर हंद तोसा सत गुरू महमा आवे अंत सत गुर्टे मुरामजी महमा आवे अंत ठायो जग कल्यानले प्रेम प्रकाशी पंथ अनभे पाणिय सारचो प्रेम प्रकाशी ग्रंथ पाई सगे नपार को महमा आवे अंत भगतन ले भगवन्त आयो मानश रूप में तत गुर्टे मुराम के है उपकार अनन्त दियामुलक जगत को श्री प्रेम प्रकाशी ग्रंथ दूबत जीव अपार है भवसंद है बेंत सेत बनाया ताहे पर प्रेम प्रकाशी ग्रंथ सदवारी जाओं सदावारी पर बलहार जिसवारी पर बैठके ग्रंथ रचा सुखकार वारी मर्थन जानिये वारी अम्रत धार वारी पर वारी बनी ग्रंथ हुआ साकार सागरमन्थन से मिला अम्रत घट सुखराश् उरमन्थन से प्रगटिया ग्रंथ प्रेम प्रकाश् अंध तमस का दीप लओ जों करती है लाश् अंतर तम में दीप सम वाणी करे प्रकाश् पंथ आपका अमर है और अमर है धाम ग्रंथ आपका अमर है धन गुर्टियू राम अमरा पुर्वानी दो ब्रह्म दर्ष नी जान कविता चंद दोहा वली पांच रतन प्रधान पांच रतन मिलकर बना ग्रंथ प्रेम प्रकाश् पठन मनन से होता है पंच कलेश विनाश् सत्नाम चाकी प्रेम प्रकाश ग्रंथ की अमर्त मई महमा मई आनंद मई करणा वर्षणी ब्रह्म अमर्त वर्षणी अंतर दृष्टी उनमेशनी सर्व व्याधी विनाश्नी भाव पाश विमोचनी कल्यान कारी ये वानी है प्रेम प्रकाश ग्रंथ में सिंधी अमरापुर्वानी हिंधी अमरापुर्वानी भजर्थ ब्रह्म दर्षणी कवितावली चंदावली और दौावली पांच अरतन है और इनका अनुवाद सरल अर्थ भाव अर्थ इस श्रंखला में किया जा रहा है तो प्रेमी गण उस वानी का अर्थ समझ कर वास्तविक सुख और आनंद की प्राप्ती करे अनंद अद्पद रहस्य से भरी वई गुरु माराजी की वानी है कहीं पे सरल है तो कहीं पे उलट बासियां रहस्यमई वचन इस वानी में भरे वई है तो उनका भावार्थ इस श्रंखला के द्वारा प्रस्तत किया जा रहा है पढ़के समझ के मनन करके उनका लाप प्राप्त करके अपने जीवन को हम सफल बनाए